मिडिल इस्ट में तनाफ थमने का नाम नहीं ले रहा है एक तरफ गाजा में जहां इसराइली आतमी संगठन हमास की कमर तोड़ने में लगा है तो वहीं इरान समर्चित कई उबरवादी संगठन भी इसराइल पर हमलावर है इसराइल हमास जंग अफिर खतरनात मोर पर आ चुकी है हिजबुला की ओर से लगातार रॉकेट और मिसाइल हमले चारी है लिबनान के हिजबुला लड़ा के लगातार इसराइली आलाकों पर धावा बोल रहे हिजबुला आतंकियों के हमले के बाद से इस्राइल दो मोर्चों पर युद्ध लड़ने को मजबूर हो गया है लिबनान की तरफ हिजबुल्ला आतन क्योंगे हमले का जवाब दिने के लिए इस्राइली डिफेंस फोर्सेज यानि की IDF ने भी मोर्चा समालते हुए जवाबी कारेवाई करने से पीछे में हट रहा है इस बीच लिबनान की इसलामी प्रतिरोद ने दावा किया कि उसने कबसे वाले फिलिस्तीनी बॉर्डर पर कई इस्राइली मिलिटरी साइट्स पर हमला किया है हिचबुल्ला लड़ाकों ने बीट हिलेल बेस और आयरन डोम पर हमलावर ड्रोन से भी हमला किया हिचबुल्ला ने बताया कि उसके लड़ाकों ने हमलावर ड्रोन का इस्तमाल कर इस्राइली फोर्स और इसके ठिकानों को भुशाना बनाया IDF ने F-16 लड़ाको जेट का इस्तमाल कर इन हमलावर ड्रोनों को रोकने का असफल प्रयास किया लड़ाकों ने दावा किया कि ये सीधे हमला करने में सब्षम था सोशल मीडिया पर वारल फुटेज में देखा गया कि हमलावर ड्रोन कपजे वाले फिलिस्तीन की ओर ब्लू लाइन को पार करते समय टान मटोल कर रहे इस्राइली अव्रोडों से पश्मिकले अरब न्यूज अलमयादीन ने बताया कि लड़नान के एक हमलावर ड्रोन ने अलजलील पैल हैंडल में बीट हिलल बेस पर आसपास एक सैन लक्ष पर हमला किया साथ ही इस्राइली युद्धक विमान कबजे ओले फिलिस्तीन की ओर ब्लू लाइन को पार करने वाले ड्रोन को रोपने में विफल रहे वहें इस्राइली मीडिया ने बताया कि हच्बुल्ला ड्रोन कबजे ओले उपरी अलजलील में प्लास्ट हुआ इसके अलावा तक्षिनी लिबनान में अलमयादीन ने कुलासा किया कि लिबनान से कब्जे वाले लिबनानी शेबा फार्म में इस्राइली मिलिटरी साइट्स में से एक की ओर कफर शुग्रा की कब्जे वाली लिबनानी पहाड़ियों की ओर सीधी गोली बारी की गई थी इस्राइली हमलों की एक सिरीज में पूर्वी इलाकों को निशाना बनाया गया हिजबुल्ला लड़ाकों के हमलों की वज़े से केरेट शमोना की इस्राइली बस्ती में ब्लैक आउट हो गया इस से पहले हिजवला ने दावा किया था कि उसने मिसाइलों का इस्तमाल कर कबजे वाले लिबनानी शीबा फार्म में सीधा हमला करते हुई इसराइली रुवेशेट अलकर्ण साइट को निशाना बनाया था हिजबुल्ला लड़ाकों ने लंबी दूरी की मिसायलों का इस्तमाल कर कैफर शुबा की कबजे वाली लेबनानी पहाडियों में इस्राइली अल समाका साइट को भी निशाना बनाया हिजगुल्ला ने इस्राइली कबजे वाले स्थानों के खिलाफ कई अन्य ओपरेशन भी किये जल अल आलम और रामिया साइट पर जासुसी उपकरण बंकर की लिबंदी और रामिया साइट की चोक्यों पर बंबारी की गई इसमें इस्राइली बस्ती मेटूला की एक इमारत में इस्राइली सैनिकों का जमावडा भी शामिल था हिजबुल्ला मिलिटरी मीडिया ने कत्यूशा और फलक मिसायलों का इस्तमाल कर उत्तरी कबजे वाले फिलिस्तीन में इस्राइली बस्ती केरेट शमोना को निशाना बनाने की फूटेज भी जारी की